सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। तो पहला प्रश्न पूछ रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया जाता है? म्यूजियम डे, तो आंसर होगा 18 मई को। और आपको याद होगा अभी दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? हरियाणा के राखीगढ़ी में। और आप जानते हो भारत का पहला डिजिटल खाद्य संग्रहालय कहाँ पे लॉन्च हुआ था? तमिलनाडु के तंजावुर में। और हमारे जो वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन, इन्होंने बताओ कहाँ पे राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का उद्घाटन किया था? तो आंसर होगा गोवा में, और उसका नाम रखा था धरोहर। वैसे भारत का पहला चंदन संग्रहालय आपको मिलेगा कर्नाटक के मैसूर में। मैसूर से कुछ याद आया क्या? इस बार का जो योग दिवस है जो हम 21 जून को मनाते हैं, उसका आयोजन यहीं पे हुआ था। और बताओ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहाँ पे प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। और भारत का पहला समुद्री संग्रहालय ये है लोथल गुजरात में। भारत का पहला लेबर मूवमेंट म्यूजियम म्यूजियम ये खोला जाएगा केरल में। भारत का पहला राष्ट्रीय पुलिस संग्रहालय आपको मिलेगा दिल्ली में। और भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम ये बनेगा हैदराबाद में। तो इससे संबंधित ये सारे Current Affairs के प्रश्न मैंने आपको एक साथ रिवाइज कराए। तो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और इसे रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा वीडियो को रेस्पॉन्स देने के लिए इसे अपने दोस्तों के साथ में या जो भी आपका स्टडी ग्रुप होता है एक बार प्लीज़ शेयर ज़रूर करना। अगला प्रश्न देखते हैं, गौधन न्याय योजना ये किसने शुरू की? छत्तीसगढ़ सरकार ने। इसी तरह से याद रखना मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना भी शुरू की है अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने। पूछे आपसे कि चारा विजय योजना को किसने शुरू किया? तो आंसर होगा हरियाणा ने। और सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस ये कहाँ पे शुरू हुई? तमिलनाडु के चेन्नई में। जानवरों के लिए भारत का पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जो भारत का स्वदेशी है उसका नाम है एनोकोवैक्स। अच्छा, जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला पहला देश कौन सा बना? इक्वेडोर। और देश का पहला एनी मेमोरियल ये कहाँ पे खुलेगा? मेरठ में। जबकि विश्व पशु चिकित्सा दिवस मनाया जाता है 24 अप्रैल को। आप जानते हो मवेशियों को गोद लेने से संबंधित एक योजना है पुण्यकोटि दत्तू योजना, ये कर्नाटक की है, जिसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं एक कन्नड़ एक्टर हैं किच्चा सुदीप उनका नाम है। और बताओ पूर्वोत्तर का पहला गाय अस्पताल कहाँ पे खुला? तो आंसर होगा असम में। पशु मंत्री कौन है हमारे? पुरुषोत्तम रूपाला है। चलो बताओ 2020 में Dronacharya life time achievement award पाने वाले पहले टेनिस कोच कौन बने थे? तो आंसर होगा नरेश कुमार। इनका नाम न्यूज में था क्योंकि इनका निधन हो गया। बताओ भारत का सबसे बड़ा जूलॉजिकल पार्क ये मिलेगा आपको चेन्नई में, इसका नाम है अरिगनार अन्ना जूलॉजिकल पार्क। और सबसे छोटा पूछेंगे तो नाग, जिसका नाम है महाराज बाग चिड़ियाघर। और भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ पे बनेगा? तो ये याद रखना मध्य प्रदेश के जबलपुर के लम्हेटा गांव में। अच्छा, सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क ये है काजीरंगा नेशनल पार्क। अगला प्रश्न भी देखो इसी से संबंधित है कि भारत का सबसे बड़ा और सबसे ऊंचाई पर नेशनल पार्क कौन सा है और कहाँ पर मिलेगा? हेमिस नेशनल पार्क है जो आपको मिलेगा लद्दाख में। और सबसे छोटा यह है साउथ बटन नेशनल पार्क जो आपको मिलेगा अंडमान निकोबार में। भारत का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला कौन सा बना? तो आंसर होगा मंडला जिला, मध्य प्रदेश का। और आप जानते हो डिजिटल एड्रेसिंग सिस्टम को लागू करने वाला पहला शहर कौन सा बना? तो आंसर होगा इंदौर। अभी वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम वाला पहला शहर बना आगरा। और सार्वजनिक परिवहन में रोपवे सेवाओं का उपयोग करने वाला पहला शहर पूछेंगे तो वाराणसी आंसर होगा। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो आंसर होगा कैस्पियन सागर है। और विश्व की सबसे बड़ी पूछेंगे ना तब भी आंसर यही होगा। या तो विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की पूछ लेंगे या यूं पूछेंगे बताओ विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है, दोनों में आंसर यही होगा कैस्पियन सागर। अगर आपसे पूछें कि भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील, तो ये चिल्का लेक है उड़ीसा की। अच्छा, विश्व की सर्वाधिक लवणता वाली झील कौन सी है? वॉन झील है, टर्की में मिलेगी। और विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील पूछेंगे तो लेक सुपीरियर है। और भारत में पूछेंगे तो वुलर झील है जम्मू कश्मीर में। अच्छा, विश्व की सबसे गहरी झील भी याद रखना बैकॉल लेक है, ये आपको मिलेगी रशिया में। और विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील भी याद रखना टिटिकाका लेक है, पेरू और बोलीविया की सीमा पर आपको मिलेगी। तो झीलों से संबंधित ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न। एक झीलों का देश भी याद रख लो, फिनलैंड को कहा जाता है। अगला है फियरलेस गवर्नेंस, ये किसकी बुक है? किरण बेदी की है। बताओ आप भारत की पहली लिथियम आयन सेल फैक्ट्री ये कहाँ पे बनेगी? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश में। और भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी इसे स्थापित किया जाएगा गुजरात में। और देश के पहले इथेनॉल प्लांट का उद्घाटन बता दो कहाँ पे किया गया था अभी? पूर्णिया बिहार में। आपको याद है ना, भारत के पहले बायोमास आधारित हाइड्रोजन प्लांट ये किस जिले में बनेगा? मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में। और भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन प्लांट कहाँ पे शुरू हुआ? असम में हुआ। बताओ रिलायंस इंडस्ट्रीज दुनिया का तो सबसे बड़ा और भारत का पहला कार्बन फाइबर प्लांट कहाँ पे स्थापित करेगा? हजीरा गुजरात में। और बताओ केवीआईसी ने कहाँ पर शुरू किया था पहला सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट? तो भी आंसर होगा गुजरात। चलो बताओ अहमदाबाद मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर किसके नाम पे रखा गया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पे। आपको याद है अहमदाबाद में आपको दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम मिलेगा, जिसका पहले नाम मोटेरा स्टेडियम था, उसका नाम भी बदल के नरेंद्र मोदी के नाम पे कर दिया गया। अभी वडोदरा में जो रेल यूनिवर्सिटी है उसका नाम बदल करके गति शक्ति यूनिवर्सिटी कर, उसी तरह से अभी राजपथ का नाम बदल के कर्तव्य पथ कर दिया गया। और आप जानते हो अभी थर्टी सिक्स नंबर के जो राष्ट्र गेम्स है, नेशनल गेम्स है, ये भी गुजरात में हुए। लेकिन याद रखना अगले वाले थर्टी सेवेंथ वाले कहाँ पे होंगे? ये गोवा में होंगे। ये इंपॉर्टेंट Current Affairs का प्रश्न है। तो आप अगर देखोगे ना ध्यानपूर्वक तो ये एक ही शीट में आपको दस क्वेश्चन दिखेंगे दिखने में तो, लेकिन आप यकीन मानो इसमें हमने बीस पच्चीस क्वेश्चन के ऊपर ही कर लिए होंगे।
अगर मेरी बात सही लगती है तो प्लीज़ वीडियो को सपोर्ट ज़रूर करें, क्योंकि वीडियोस बनाने में बहुत मेहनत लगती है, आप लोगों के लिए फैक्ट्स इकट्ठे करने में मेहनत लगती है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर वीडियो में रेस्पॉन्स नहीं मिल पाता है तो मैं आपको समझा नहीं सकता कितना बुरा लगता है। तो मैं आपसे कोई पैसे वगैरह तो मान नहीं रहा कि आपको बुरा लगे, इतना सा कह रहा हूँ कि अपने दोस्तों के साथ या जो भी आपका स्टडी ग्रुप है प्लीज़ एक बार वहाँ पे शेयर कर दो, ताकि मुझे भी ये सब देख करके अच्छा लगे। चलो अब हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करें। चलो बताओ, विश्व संस्कृत दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 12 अगस्त को। 12 अगस्त को वर्ल्ड एलिफेंट डे और इंटरनेशनल यूथ डे भी मनाते हैं हम। अभी बताओ किस राज्य ने हर जिले में एक एक संस्कृत भाषी गांव बनाने की घोषणा की? तो आंसर होगा उत्तराखंड। भारत और किस देश के बीच में उदार शक्ति एक्सरसाइज हुआ? मलेशिया और भारत के बीच में पहली बार हुआ ये एयर एक्सरसाइज है। कहाँ पे? मलेशिया में। मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर है, मलेशिया रिंगित करेंसी है और प्रधानमंत्री हैं इस्माइल साबरी याकूब। अब बताओ अंकटाड की रिपोर्ट आई, उसने बताया 2021 में डिजिटल मुद्रा स्वामित्व के मामले में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर होगा सातवें स्थान पर। और यूक्रेन टॉप पे रहा है, इसकी मतलब 12.7% आबादी के पास क्रिप्टो संपत्ति है, डिजिटल करेंसी। अंकटाड मतलब United Nation Conference on Trade and Development, जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसकी पहली महिला डायरेक्टर जनरल बनी है रेबेका ग्रिन्सपन। बताओ Lisbon Triennale Millennium Lifetime Achievement Award जीतने वाले पहले दक्षिण एशियाई वास्तुकार कौन बने? तो आंसर होगा मरीना तबस्सुम, ये बांग्लादेशी वास्तुकार हैं। और UEFA सुपर कप 2022 का फाइनल किसने जीता? तो आंसर होगा रियल मैड्रिड ने। अब बताओ पहली Khelo India women's league under 16 का आयोजन ये कहाँ पे होगा? तो आंसर होगा नई दिल्ली में, नई दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में, अभी अगस्त में होगा। और पहला Khelo India fencing women league ये कहाँ पे हुआ था? नई दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में। विश्व अंगदान दिवस वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे 13 अगस्त को मनाया। किस म्यूचुअल फंड कंपनी ने भारत का पहला मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स फंड लॉन्च किया? तो आंसर होगा नवी म्यूचुअल फंड। स्माइल 75 पहल किसने शुरू की? तो आंसर होगा सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्रालय, social justice and empowerment ministry ने। स्माइल का मतलब होता है support for marginalised individuals for livelihood and enterprise. Shivamogga Subbanna का निधन हो निधन हो गया। वे क्या थे? कन्नड़ गायक थे। वे कन्नड़ भाषा के पहले गायक थे जिन्हें प्लेबैक सिंगिंग के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया।
चलो बताओ, अगस्त 2022 में किसके घर को ब्लू प्लेग सम्मान से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा दादा भाई नौरोजी। संयुक्त राष्ट्र के जलवायु प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो साइमन स्टील को। ये ग्रेनेडा के पूर्व जलवायु मंत्री हैं। केन्या के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो आंसर होगा विलियम रूटो। केन्या की कैपिटल नैरोबी है, करेंसी है केन्यन शिलिंग। और यहीं पे आपको मतलब नैरोबी में ही आपको यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर मिलेगा।
बताओ कौन सा राज्य खिलाड़ियों को सभी राज्य विभागों में दो प्रतिशत आरक्षण देगा? तो आंसर होगा कर्नाटक। और याद रखना कर्नाटक ही वो पहला राज्य बना था ट्रांसजेंडरों को सरकारी नौकरी में एक प्रतिशत आरक्षण देने वाला। फिर बताइए भारत में मास्टर कार्ड के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? तो आंसर होगा लक्ष्य सेन, किदाम्बी श्रीकांत, चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज। बैडमिंटन प्लेयर हैं ये सारे। अभी किस केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री ने make in India number one mission की घोषणा की? तो आंसर होगा दिल्ली। आपको याद होगा भारत भारत में मेक इन इंडिया प्रोग्राम ये कब शुरू हुआ था? 25 सितंबर 2014 को, जिसका उद्देश्य था देश में विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ावा देना। राजस्थान के जोधपुर में प्रसिद्ध मारवाड़ी योद्धा वीर दुर्गादास राठौड़ की प्रतिमा का भी अनावरण किसने किया? हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। अभी डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स वायरस का नाम बदल के क्या रखा? तो आंसर होगा क्लेड। और भारत ने किस देश को पहला डॉर्नियर विमान सौंपा है? तो आंसर होगा श्रीलंका को। बच्चे के जन्म के शुरुआती एक हजार दिनों तक परवरिश में मदद के लिए किस नाम से Application बनाई गई? तो आंसर होगा पालन एक हजार।
तो बताइए स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में सबसे स्वच्छ शहर कौन सा बना है? तो आंसर होगा इंदौर। छठी बार, लगातार छठी बार ये सबसे स्वच्छ शहर रहा। दूसरे नंबर पे गुजरात का सूरत है, तीसरे नंबर पे महाराष्ट्र का नवी मुंबई। वहीं अगर बड़े राज्यों में बात करेंगे तो मध्य प्रदेश टॉप पर है और छोटे राज्यों में त्रिपुरा टॉप पर है। इंदौर से दो तीन प्रश्न और याद रखना, जैसे कि इंदौर पूरी तरह से डिजिटल एड्रेसिंग सिस्टम लागू करने वाला पहला शहर बना अभी। वाटर प्लस सर्टिफिकेट पाने वाला पहला शहर इंदौर ही है और देश का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट ये इंदौर में बनेगा। आपको याद है अगले साल सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस, इसका आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? इंदौर में ही। अब बताओ किस भारतीय महिला अधिकार कार्यकर्ता को चेंज मेकर अवार्ड मिला? तो आंसर होगा सृष्टि बख्शी को। आप जानते हो अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस, international day of older person कब मनाया? एक अक्टूबर को। एक अक्टूबर को वर्ल्ड वेजिटेरियन डे और इंटरनेशनल कॉफी डे भी होता है। और थीम क्या रही थी वैसे अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस की? बदलती दुनिया में वृद्ध जनों का अनुरूपण। और बुजुर्गों से लेकर आपको दो डे और याद रखने हैं। एक तो होता है विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस यानी कि वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे जो 21 अगस्त को होता है, और एक विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार दिवस होता है world elder abuse awareness day, ये 15 जून को होता है। अब बताओ अंबेडकर अ लाइफ नाम की बुक, इसे कौन लिखेंगे? शशि थरूर लिखेंगे। और बी आर अंबेडकर जी से आपको याद होगा तेलंगाना ने अपने सचिवालय का नाम बी आर अंबेडकर जी के नाम पर रखा है। किस राज्य की पुल्लमपारा पंचायत देश की पहली डिजिटल रूप से साक्षर पंचायत बन गई? तो आंसर होगा केरल की।
देश का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला कौन सा बना? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश का मंडला। अब बताओ राजस्थान हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बनेंगे? तो आंसर होगा पंकज मित्तल। इसके अलावा उड़ीसा हाईकोर्ट के बनेंगे जसवंत सिंह, कर्नाटक हाईकोर्ट के बनेंगे पीबी वरले और जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट के होंगे अली मोहम्मद मगरे। देश की देश की तीसरी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन किन दो शहरों के बीच में शुरू हुई? तो आंसर होगा गांधीनगर से मुंबई। पहली और दूसरी, पहली चली थी दिल्ली से कटरा, दूसरी दिल्ली से वाराणसी। वंदे भारत को ही ट्रेन 18 के नाम से भी जानते हैं। ये एक सेमी हाई स्पीड ट्रेन है। इसका निर्माण कहाँ पे हो रहा है? इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में। अभी मुख्यमंत्री डेयरी प्लस योजना को किसने शुरू किया? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश ने, जिसका उद्देश्य है जो पशुपालक किसान है उनकी आय को, उनकी इनकम को दोगुनी करना। बताओ किसने गरीबों के लिए सुरक्षित जीवन सुनिश्चित करने के लिए आसरा पेंशन शुरू की? तो आंसर होगा तेलंगाना ने। तो ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। होपफुली आपको पसंद आएगा। तो प्लीज़ अगर अभी तक आपने इसे लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ में एक बार शेयर ज़रूर किया कीजिए इसे। Thank you.